हेलो फ्रेंड्स, apna ghar design YouTube channel का स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो, आज का वीडियो में प्लान है 19 फीट इंटू 32 फीट। हमारे एक सब्सक्राइबर द्वारा रिकमेंड हुआ प्लान 1 BHK का प्लान है विथ कार पार्किंग। ठीक है दोस्तों, साउथ फेस का प्लान है, साउथ नॉर्थ, ये हो गया ईस्ट और ये हो गया वेस्ट। ठीक है दोस्तों, ये है मेरे चैनल का नाम जो आप देख रहे हैं, apna ghar design. चलिए बात करते हैं सबसे पहले कॉलम पोजीशन का। देखिए कॉलम पोजीशन कहाँ कहाँ होगा, ध्यान से देखते रहें, मार्किंग कर रहे हैं। साउथ फेस का प्लान है, ये है इसका कॉलम पोजीशन जो कि 10 इंच इंटू 10 इंच में देंगे। देखिए कॉलम पोजीशन, चलिए हो गया कॉलम पोजीशन। अब बात करेंगे साइज। देखिए हमने जो वाल पोजीशन ड्रॉ करके रखा हुआ है, ये बाहर बाहर से है 10 इंच और अंदर अंदर का रखे हैं 5 इंच। चलिए बात करते हैं सबसे पहले अपने मेन फेस का, यानी साउथ फेस। यहाँ से इसका है एंट्री गेट, यानी मेन गेट यहाँ से देंगे। सामने आते ही हमने एक छोटा सा एरिया, इसको आप लॉबी बोलें या फिर वेटिंग एरिया, यहीं से हमने स्टीयर को अप किया हुआ है 3 फीट की चौड़ाई से, यानी एक स्टेप ऐसे होगा, फिर ऐसे जा कर के ये ऊपर में निकल जाएगा। ठीक है दोस्तों, स्टेयर के जो ये एरिया है इसका हम आपको साइज बता दें, इधर से है 7 फीट 2 इंच, जिसमें 3 फीट का स्टेयर अप करेंगे तो यहाँ पे हमको गेट मिल जाएगा 4 फीट 2 इंच का। 4 फीट 2 इंच का मेन गेट लगाएंगे और यहाँ से स्टेयर अप करके ऊपर में ले लेंगे। स्टेयर के इधर से होगा 10 फीट 9 इंच का। ठीक है दोस्तों, ये है कार पार्किंग। कार पार्किंग जो कि साइज है 9 फीट 9 इंच इधर से और 10 फीट 9 इंच इस साइड से। ठीक है दोस्तों, चलिए यहाँ से हम आगे बढ़ेंगे, इसको लिख देते हैं वेटिंग एरिया। यहाँ से आगे बढ़ेंगे तो सामने आएंगे ड्राइंग हॉल में, जो कि साइज है ड्राइंग हॉल का यहाँ से यहाँ तक 10 फीट 9 इंच और इधर है यहाँ से यहाँ तक 9 फीट। ठीक है दोस्तों, अब बात करेंगे अपने बेडरूम का। सिंगल बेडरूम है, इसमें साइज है 12 फीट 9 इंच इधर से और 10 फीट 9 इंच इस साइड से। हाँ, अब ये हो गया लेटरिन बाथरूम, जो कि साइज है 4 फीट 2 इंच इधर से और 6 फीट 4 इंच इस साइड से। ये हो गया किचन, साइज है 6 फीट 2 इंच इस साइड से और 8 फीट इस साइड से। हमने इसमें एक स्लैब का डिजाइनिंग कर रखा हुआ है, इस पर आप गैस चूल्हा वगैरह रखने के लिए हमने डिजाइन कर दिया है। चलिए अब बात करेंगे हमारे सब्सक्राइबर के अनुसार तीनों साइड किसी और का प्लॉट है, मकान बन चुका है, तो हमने वेंटिलेशन के लिए अपने एरिया में यहाँ पर OTS provide किया हुआ है, जो कि साइज होगा 4 फीट 2 इंच इधर से और 3 फीट इस साइड से। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब बात करते हैं विंडो पोजीशन। देखिए विंडो कहाँ कहाँ देंगे हम। ये हो गया अपने वेटिंग एरिया के लिए, जब स्टेयर अप करेगा तो ऊपर में एक विंडो यहाँ प्रोवाइड करेंगे ताकि इसमें अच्छा सा रोशनी मिले। और ये कार पार्किंग, इसको आप ओपन रखें या बड़ा सा इसमें गेट लगाएं। चलिए बात करते हैं, आगे बढ़ेंगे तो इस किचन में हमने एक विंडो प्रोवाइड किया हुआ है जो कि कार पार्किंग में ओपन होगा। और ये लेटरिन बाथरूम के लिए यहाँ पे वेंटिलेटर हमने अपना दिया हुआ है जो कि OTS में इसमें ओपन करेंगे। और इस बेडरूम के लिए यहाँ पर एक डोर प्रोवाइड करेंगे इसमें ऐसे, ताकि इस OTS में आ जा सकें। और इस डोर के ऊपर जो बचेगा वेंटिलेटर का एरिया, एक वहाँ वेंटिलेटर देंगे ताकि इसमें भी अच्छा से मतलब वेंटिलेशन और प्रॉपर रोशनी आ जा सके।
चलिए बात करते हैं अपने डोर पोजीशन का। ये हो गया मेन गेट, यहाँ से आएंगे, यहाँ एक डोर, एक डोर प्रोवाइड करेंगे तो, आ, और ये कार पार्किंग से एक यहाँ डोर प्रोवाइड करेंगे। ठीक है दोस्तों, इस कार पार्किंग से भी आ सकते हैं ड्राइंग एरिया में और ये अपने मेन डोर से भी ड्राइंग एरिया में आ सकते हैं। आ, इस किचन के लिए यहाँ पे डोर देंगे, बेडरूम के लिए यहाँ पे डोर और लेट बाथ के लिए यहाँ पे डोर। और ये डोर हमने बता दिया आपको पहले ही, जो कि इस ओटीएस में आने के लिए एक डोर यहाँ पे बेडरूम में दे देंगे। तो ये था आज का प्लान हमारा। 19 फीट इस साइड से था, यहाँ से यहाँ तक, और इस साइड का था 32 फीट 1 BHK का विथ कार पार्किंग। तो हमने इसमें सब कुछ प्रॉपर ढंग से एडजस्ट करने की पूरा, अ, पूरी कोशिश किया। तो चलिए वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो कैसा लगा, प्लान कैसा लगा, अच्छा लगा तो थोड़ा सा शेयर करें, अगर चाहे अपने सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्लान, तब तक के लिए धन्यवाद।